हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम आनंद कुमार है और मैं 11th में आपको इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट टीच करूंगा और यहां पर मैं अपने 10 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करता हुआ आपके इकोनॉमिक्स में 100 आउट ऑफ 100 स्कोर तक लेकर के जाऊंगा। बच्चे आइए स्टार्ट करते हैं इकोनॉमिक्स। आपके इकोनॉमिक्स में आपके दो बुक हैं, एक बुक का नाम है आपका statistics for economics and second book का नाम है आपका MICRO ECONOMICS. बच्चे हम सबसे पहले MICRO ECONOMICS बुक हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका एग्जाम में 40 मार्क्स का वेटेज है और इसमें हम टोटल 4 यूनिट है और इसमें से हम यूनिट नंबर 2 सबसे पहले स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है CONSUMER BEHAVIOR और इसका एग्जाम में 13 मार्क्स का वेटेज है। अब बच्चे इसमें च-, इसमें 4 चैप्टर हैं और 4 चैप्टर में से हम UNIT 2 में 4 चैप्टर में से हम चैप्टर नंबर 1 UTILITY हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। बच्चे फर्स्ट ऑफ ऑल जैसा कि इस यूनिट का नाम है CONSUMER BEHAVIOR, तो आपके माइंड में एक डाउट आया होगा। सबसे पहला क्वेश्चन यही बनता है कि सर कंज्यूमर क्या है, कंज्यूमर किसे कहते हैं, तो what is meant by consumer, first question यही बनता है। तो एग्जाम में जब हम पेपर चेक करते हैं तो हम ज्यादातर और जनरली हम इस आंसर को देखते हैं, a person whose demands for goods and services is called consumer. कोई एक ऐसा पर्सन जो गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड कर रहा है वो कंज्यूमर होता है। बच्चे ये आंसर गलत है। ये आंसर गलत क्यों है, इसको जरा हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आप अपने घर में भी आप गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करते हैं या नहीं करते हैं? आप अपने घर में भी गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करते हैं, तो क्या आप अपने पेरेंट्स के लिए कंज्यूमर हैं? क्या पेरेंट्स आपको कस्टमर बोलते हैं? नहीं। लेकिन जब आप किसी शॉप पे जाते हो तो उनके लिए आप कस्टमर बन जाते हो। तो बच्चे आप मुझे सबसे पहले ये बताएं क्या फर्क है ऐसा, जब आप घर में गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करते हैं तब आप अपने पेरेंट्स के लिए कस्टमर नहीं हैं, लेकिन जब आप किसी शॉप पे जाते हैं और यही चीज करते हैं, आप डिमांड करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज की, तो वहां पर आपके, आपको वो एज अ कस्टमर ट्रीट करते हैं। क्या फर्क है इन दोनों सिचुएशन में? बच्चे मेन फर्क यह है कि आप अपने घर में सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड ही करते हो, लेकिन जब आप शॉप पे जाते हो ना, वहां पर आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं, वहां पर आप बाय करते हैं।
तो जब आप परचेस करने का डिसीजन लेते हैं, क्यों परचेस कर रहे हैं आप? ऑब्वियसली आपको उसकी नीड होगी, आपको उसकी वांट्स होगी, आप अपने वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए परचेस करने का डिसीजन लेते हैं। और जब आप परचेस करने का डिसीजन लें, उस केस में ही आप कस्टमर होते हैं, आप कंज्यूमर होते हैं। लेकिन आप अपने घर में सिर्फ और सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करते हैं, बट आप अपने घर में अपने पेरेंट्स से उस चीज को परचेस नहीं करते हैं, इसलिए अपने घर में आप कंज्यूमर नहीं हैं, कस्टमर नहीं है। तो अगर आप ये आंसर लिखते हैं, आप person whose demands goods and services is called consumer, तो ये आंसर तो गलत हो गया। अगर ये कंज्यूमर इसे कहते तो घर में भी फिर आप कस्टमर होते। बल्कि करेक्ट आंसर क्या है, जो परचेज करने का डिसीजन ले अपने वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कंज्यूमर कहेंगे। मेरी बात समझ में आ गया? तो कंज्यूमर होने के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या है, आप गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने का डिसीजन ले। तो क्या कहता है, आइए जरा पढ़ते हैं। और बच्चे आपको यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करते हैं तो आपको उससे रिलेटेड वांट्स होगी, आपकी नीड्स होगी, आप अपने नीड्स को सेटिस्फाइड करने के लिए लेते हैं। लेकिन आप जब भी अपने गिवन इनकम को किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज पे आप एक्सपेंड करते हैं तो आपका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। आप देखते हैं कि आपके गिवन इनकम में जो भी ऑप्शंस अवेलेबल है वहां पर, उसमें से आप वो सेलेक्ट करते हैं, वो चूज करते हैं जो कि आपको रियलाइज करवाता है कि ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड करेगा। इवन अगर आपका वन रुपीज का भी, एक रुपए का भी अगर आप कोई टॉफी लेते हैं तो चार पांच टॉफियों में से एक सेकंड के लिए आप जरूर कंफ्यूज होंगे कि यार मैं कौन सा लूं। कहीं ना कहीं वहां पर भी आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, ये कि आपके पास में जो भी गिवन इनकम है उससे जो भी आपके पास में ऑप्शन अवेलेबल है उसमें से उस ऑप्शन को सेलेक्ट करें जो कि आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड करें। तो एक कंज्यूमर किसे कहते हैं? कोई भी एक ऐसा पर्सन जो गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस बाय करने का डिसीजन लेता है अपने वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए, और उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, अपने लिमिटेड इनकम को वो different kinds of goods and services पे ऐसे एक्सपेंड करता है जिससे उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। क्लियर है? आइए जरा इसके आंसर को पढ़ते हैं क्या है। Consumer is one who buys, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये लिखना जरूरी है। Consumer is one who buys goods and services for satisfaction of wants. He takes decision with regard to the kind of goods to be purchased in order to satisfy his wants. The main objective is get maximum satisfaction from spending his income of various goods and services.
क्लियर है, समझ में आ गया बच्चे? तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन था। अब बच्चे मैं आपको पूरा का पूरा चैप्टर क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट पे पढ़ाऊंगा और सारे कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करूंगा, और आपको मार्केट से किसी भी तरीके की कोई बुक लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा जो मेरे खुद के नोट्स हैं, आप उसी को आप पढ़ेंगे, उससे बाहर आपके एग्जाम में कुछ भी नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर हमारा आ जाता है यहां पर सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा है what is meant by utility या डिफाइन द यूटिलिटी। बच्चे जो आपके पास में ये यूटिलिटी है ये एक यूटिलाइजेशन वर्ड से बना है। अब आप किसी भी चीज को जब यूटिलाइज करते हैं तो उससे आपको एक सेटिस्फैक्शन लेवल मिलता है। क्लियर है? तो उस सेटिस्फैक्शन लेवल को ही हम क्या कहते हैं, उस सेटिस्फैक्शन लेवल को ही हम यूटिलिटी कहते हैं। तो हम जो है इकोनॉमिक्स के लैंग्वेज में आपके बुक में आप सेटिस्फैक्शन लेवल को यूटिलिटी पढ़ेंगे, बट जनरल लाइफ में हम इसको सेटिस्फैक्शन लेवल ही कहते हैं। अब बच्चे यही क्वेश्चन हमारा कि ये सेटिस्फैक्शन लेवल है क्या, सेटिस्फैक्शन क्या है, मींस यूटिलिटी क्या है। बच्चे जनरली इसका आंसर पेपर में देखने को मिलता है, utility is the power और कैपेसिटी ऑफ अ कमोडिटी। कि किसी भी कमोडिटी के अंदर जो उसका एक पावर होता है, उसका जो कैपेसिटी होता है, उस पावर और उस कैपेसिटी को यूटिलिटी कहते हैं। जैसे मिठाई में उस, उस मिठास का होना, तो मिठास यूटिलिटी है। ये आंसर एग्जाम में देखने को मिलते हैं और ये आंसर बच्चे गलत है। ये आंसर क्या है, गलत है ये आंसर कि यूटिलिटी किसे कहते हैं। चैप्टर का नाम आपका क्या है, यूटिलिटी। तो आपका सेकंड क्वेश्चन माइंड में क्या आया कि सर ये यूटिलिटी है क्या? तो जो ये, ये यूटिलिटी है आपका, ये यूटिलाइजेशन वर्ड से बना है, और जब आप किसी भी चीज को यूटिलाइजेशन करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, तो उससे आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। तो हम अपने जनरल लाइफ में सेटिस्फेक्शन लेवल कहते हैं, पर इकोनॉमिक्स के टर्म्स में यूटिलिटी कहते हैं। तो यही क्वेश्चन है कि सेटिस्फेक्शन क्या है, यूटिलिटी क्या है। तो बच्चे इसका क्या आंसर लिखते हैं, पावर और capacity of a commodity is called utility. ये आंसर गलत है। क्यों ये आंसर गलत है बच्चे? देखिएगा दुनिया में ऐसी कौन सी चीज है जिसमें पावर और कैपेसिटी नहीं होती है? हर चीज में पावर और कैपेसिटी है। एक पत्थर है तो उसमें भी पावर और कैपेसिटी है, वो मूर्ति बनने के काम आ सकता है। क्लियर है? हर चीज के अंदर अपनी एक पावर और कैपेसिटी होती है। तो इसका मतलब क्या, मैं सबको यूटिलाइज करूंगा, मैं सबको यूज करूंगा, सबको मैं अपने यूज में लेकर आऊंगा। मान लीजिए मैं प्योर वेजिटेरियन हूं, और नॉन वेज सर्व किया हुआ है, तो उसके अंदर चाहे कितने भी विटामिन हो, चाहे कितनी भी पावर हो, कितने भी कैपेसिटी हो, क्या मैं उसको यूज करूँगा अगर मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ तो? नहीं, मैं उसको यूज नहीं करूँगा, मैं उसको कंज्यूम नहीं करूँगा, मैं उसका कंजम्पशन नहीं करूँगा। तो पावर और कैपेसिटी तो है, क्या मेरे लिए कुछ यूटिलाइजेशन है इसकी? क्या मैं इसको कुछ यूटिलाइज करूँगा? नहीं, मैं इसको यूटिलाइज नहीं करूँगा। तो जब मैं इसको यूटिलाइज नहीं करूँगा, चाहे इसमें कितना भी पावर और कैपेसिटी क्यों ना हो, ये मेरे लिए तो यूटिलाइज नहीं हो सकता है। मेरे लिए तो यूटिलाइजेशन इसकी जीरो है, मैं तो इसको यूज नहीं करूँगा। तो सिर्फ पावर और कैपेसिटी हो जाने से क्या हम उसको यूज करने लग जाते हैं? नहीं, हमारे नीड्स पे भी डिपेंड करता है बच्चे कि वो हमारे नीड्स को, हमारी वांट्स को वो सेटिस्फाइड कर रहा है या नहीं कर रहा है। क्लियर है? तो पावर और capacity of a commodity who satisfied human wants, which satisfied human wants. तो पावर और capacity of a commodity which satisfied human wants, अगर वो मेरे वांट्स को सेटिस्फाइड कर रहा है तो मेरे लिए उसका यूटिलाइजेशन है, मेरे, मुझे उससे सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो मेरे लिए वो यूटिलिटी है। क्लियर है? तो यूटिलिटी क्या है? यूटिलिटी इज द पावर और कैपेसिटी ऑफ अ कमोडिटी। यहाँ स्टॉप नहीं करना, आगे लिखना है विच सेटिस्फाइड ह्यूमन वांट्स, जो हमारे वांट्स को सेटिस्फाइड भी करे तभी उसके लेकर के मेरे लिए कोई यूटिलाइजेशन होगा। तो क्या कह रहा है बच्चे ये? यूटिलिटी इज द पावर और capacity of a commodity to satisfied a human wants. समझ में आया आपको? ये जरूरी है लिखना कि टू सेटिस्फाइड ह्यूमन वांट्स। अब बच्चे आप देखते हैं अपने प्रैक्टिकल लाइफ में अगर आप जाएँ तो हर चीज को मेजर करने के लिए एक पर्टिकुलर यूनिट है। जैसे कि वेट, वेट को मेजर करने के लिए अगर बताऊँ तो मैं केजी है या फिर ग्राम है। डिस्टेंस, डिस्टेंस को मेजर करने के लिए किलोमीटर या मीटर है। तो बताएँ सेटिस्फेक्शन लेवल, हमें कोई चीज कंजम्पशन के बाद कितना सेटिस्फाइड करती है। इसको बस हम ऐसे ही एक्सप्रेस करते हैं, यार आज तो मैं बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड हुआ हूँ या आज मैं कम सेटिस्फाइड हुआ हूँ, बट एग्जैक्ट इसको किसी पर्टिकुलर यूनिट में या पर्टिकुलर डिजिट में हम इसको एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में। जबकि हम डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं, मैं एक किलोमीटर से आ रहा हूँ चल करके, मैं पाँच किलो का वेट मैंने उठाया हुआ है, फाइव केजी का वेट। हर चीज को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं, बट अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को हम किसी भी यूनिट में या किसी डिजिट में एक्सप्रेस क्यों नहीं कर सकते? मेरा क्वेश्चन आपके साथ में ये है। तो आप ये कहेंगे सर डिस्टेंस भी विजिबल है, वेट भी विजिबल है, बट सेटिस्फेक्शन लेवल विजिबल नहीं है, इसलिए उसको नहीं कर सकते मेजर। क्यों? टाइम को मेजर नहीं कर सकते क्या? टाइम को 1 hour, 2 hour, 3 hour, time, time कौन देखता है? वो भी तो विजिबल नहीं है, इनविजिबल है वो भी। तो टाइम को भी मेजर कर सकते हैं। जब सब कुछ को मेजर कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर डिजिट में एक्सप्रेस कर सकते हैं, एग्जैक्ट एब्सोल्यूट बता सकते हैं, तो सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्यों नहीं एक्सप्रेस कर सकते? मेरा क्वेश्चन ये है आपके साथ पे। आप कहेंगे सर सेटिस्फेक्शन लेवल है ना एक फीलिंग है, इसलिए जस्ट सिर्फ फील करते हैं, इसलिए हम इसको एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं। तो बच्चे बताइए, टेम्परेचर को भी तो हम फील करते हैं। आज बहुत गर्मी है तो टेम्परेचर भी आज 45 डिग्री है, बहुत ही आज जो है ठंड है तो आज 2 डिग्री है, 0 डिग्री है, 5 डिग्री है। टेम्परेचर भी तो हम फील करते हैं, उसको भी तो हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। जब हम इन सब चीजों को एक्सप्रेस कर सकते हैं एक पर्टिकुलर डिजिट के फॉर्म में, एक न्यूमेरिकली फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, एब्सोल्यूट बता सकते हैं, एग्जैक्ट एक्सप्रेस कर सकते हैं, तो सेटिस्फेक्शन लेवल को आज तक हम अपने प्रैक्टिकल लाइफ में बस ऐसे ही बोलते आते हैं कि ज्यादा सेटिस्फाइड हुआ, कम सेटिस्फाइड हुआ या सेटिस्फाइड नहीं हुआ। बट इसको भी पर्टिकुलर किसी डिजिट में हम एक्सप्रेस क्यों नहीं करते हैं? क्यों नहीं करते इसको हम? मेरा क्वेश्चन आपके साथ पे ये है। चलिए मैं इसका आंसर आपको देता हूं। इसको हम क्यों नहीं प्रैक्टिकल लाइफ में सेटिस्फेक्शन लेवल को एक्सप्रेस करने के लिए कोई पर्टिकुलर यूनिट्स नहीं है, क्यों नहीं है ऐसा, वो मैं समझाता हूं आपको। बच्चे सबसे पहले आपको इसके आंसर को समझने के लिए पहले एक एग्जाम्पल पे जाना होगा और उस एग्जाम्पल को क्लियर करना होगा। आइए मैं आपको उस एग्जाम्पल पे लेके जाता हूं। इस एग्जाम्पल को समझेंगे, आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। मेरा आपसे ये सवाल है सबसे पहले कि बच्चे चलिए अगला सवाल देखिए, इस सवाल से ही मैं आपको क्लियर करूंगा कि हम किसी कमोडिटी के कंजम्पशन से, उसको कंज्यूम करने से कितने सेटिस्फाइड हुए हैं, कोई कमोडिटी हमें कितना सेटिस्फाइड करेगी, ये किन चीजों पे डिपेंड करता है। क्या उस कमोडिटी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है? किसी कमोडिटी के कंजम्पशन से हम कितना सेटिस्फाइड होंगे, ये किन चीजों पे डिपेंड करता है? क्या ये कमोडिटी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है? आप कहेंगे हां सर ये कमोडिटी के ना क्वालिटी पे डिपेंड करता है। गलत, ये भी गलत। आपको बहुत तेज प्यास लग रही है, बहुत तेज प्यास लग रही है आपको, आप एक गिलास पानी पीते हैं, आपको बहुत सेटिस्फेक्शन लेवल मिला।
अब आपको प्यास नहीं लग रही है, आप वही एक ग्लास वाटर पीजिए, वही सेम क्वालिटी आप कंज्यूम करें, क्या अब आपको मजा आएगा? अब आपको मजा नहीं आएगा। अगर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल, आप कितना आपको मजा आने वाला है, कितना आप एंजॉय करने वाले हैं, ये अगर इन चीजों पे डिपेंड करता है कि कमोडिटी की क्वालिटी क्या है, अगर ये इन चीजों पे डिपेंड करता है तो आपको जब प्यास लग रही थी तब भी आपको सेटिस्फेक्शन मिलता, और जब आपको नहीं लग रही है तब भी वो सेम क्वालिटी है, तब भी आपको उसमें मजा आना चाहिए था, पर आप कह रहे हो नहीं अब तो नहीं आ रहा मजा। तो कहीं ना कहीं आपका मजा मतलब आपका सेटिस्फेक्शन लेवल, मतलब आपकी यूटिलिटी किन चीजों पे डिपेंड कर रही है, उसकी क्वालिटी पे डिपेंड नहीं कर रही है। क्वालिटी पे डिपेंड करती तो पहले भी आप उसको एंजॉय करते और बाद में भी उसको एंजॉय करते। ये आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। जितना ज्यादा आपको प्यास लग रहा है ना, उतना ज्यादा ही आप सेटिस्फाइड होते हैं, उतना ही आप एंजॉय करते हैं पानी को। जितना कम प्यास लग रहा है उतना ही कम सेटिस्फाइड होंगे। अगर आपको उसकी नीड्स नहीं है तो आप एक गिलास पानी पियेंगे, आपको मजा नहीं आएगा। तो कहीं ना कहीं आप कितना सेटिस्फाइड होने वाले हैं, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है, ये डिपेंड किसी कमोडिटी की क्वालिटी पे नहीं करता है, ये आपकी नीड्स पे करता है, ये आपकी वांट्स पे करता है। तो एक चीज क्लियर है कि किसी भी कमोडिटी के कंजम्पशन से आप कितने सेटिस्फाइड होने वाले हैं बच्चे, ये किन चीजों पे डिपेंड करता है, ये क्लियर है आपको? ये किन चीजों पे डिपेंड करता है? ये आपके नीड्स पे डिपेंड करता है। जितनी ज्यादा नीड्स होगी, जितना ज्यादा आपको भूख लग रहा होगा ना, जब फर्स्ट चपाती खाएंगे आप उतना ही आपको अच्छा लगेगा, और भूख नहीं लग रही है तो आप उसी चपाती सेम क्वालिटी को आप जब कंज्यूम करोगे तो आपको कम मजा आएगा। तो सेम चीज एक टाइम पे बहुत ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल देती है, वही सेम चीज एक टाइम पे बहुत लो लेवल सेटिस्फेक्शन लेवल देती है। क्यों? क्योंकि डिपेंड आपकी नीड्स पे करता है। जब आपकी नीड्स बहुत हाई होती है तो सेटिस्फेक्शन लेवल भी आपको बहुत हाई मिलता है, और जब आपकी नीड्स बहुत कम होती है तो सेटिस्फेक्शन लेवल भी आपको बहुत कम मिलता है, और जब आपको नीड्स नहीं होती है तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको नहीं मिलता है। तो एक बात तो क्लियर हो गया कि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। अब आइए, मेरा क्वेश्चन क्या था कि सेटिस्फेक्शन लेवल को मेजर्स करने के लिए, उसको मेजरमेंट करने के लिए, उसको एक्सप्रेस करने के लिए आज तक कोई भी न्यूमेरिकली फॉर्म में क्यों नहीं है, जबकि हम वेट को, टाइम को, टेम्परेचर को, हर चीज को हम न्यूमेरिकली फॉर्म में एक्सप्रेस कर देते हैं। तो सेटिस्फेक्शन लेवल को क्यों नहीं करते? क्योंकि बच्चे देखिए, सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, और ह्यूमन के, हर ह्यूमन की नीड्स अलग-अलग होती है। तो वही एक रसगुल्ला मुझे जो सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, दूसरे को हो सकता है मीठा पसंद नहीं है, उसकी नीड्स वो नहीं है, तो वो उसको सेटिस्फेक्शन लेवल वो उस लेवल का नहीं देगा। तो हमें कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है ये हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, और ह्यूमन की नीड्स अलग-अलग होती है सबकी। तो सेम चीज सेम कमोडिटी एक को अगर ज्यादा नीड्स है तो उसको ज्यादा सेटिस्फाइड करेगी, अगर एक के पास में नीड्स कम है तो उसको कम सेटिस्फाइड करेगी सेम क्वालिटी की चीज। तो आप ये नहीं कह सकते कि ये पर्टिकुलर कमोडिटी कितना सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, क्योंकि ये हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। इसलिए प्रैक्टिकल लाइफ में सेटिस्फेक्शन लेवल को मेजर करने के लिए कोई पर्टिकुलर स्टैंडर्ड यूनिट नहीं डेवलप हुई है। समझ में आया आपको? क्लियर है? क्लियर है बच्चे? समझ में आया? लेकिन इस चैप्टर में तो मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल के बारे में पढ़ाना है आपको, और सेटिस्फेक्शन लेवल को तो मैं एक्सप्रेस भी नहीं कर सकता किसी डिजिट में, तो मैं समझाऊं कैसे आपको? अब ये है प्रॉब्लम, है ना। मुझे आपका चैप्टर का नाम ही है यूटिलिटी, मतलब सेटिस्फेक्शन लेवल, और सेटिस्फेक्शन लेवल को तो मैं डिजिट में एक्सप्रेस ही नहीं कर सकता हूं, तो चैप्टर समझाऊं मैं कैसे आपको? ये तो कुछ उसी तरीके की प्रॉब्लम मेरे सामने आ गई है। मान लीजिए मुझे आपको रामायण के बारे में आपको समझाना है अच्छे से, लेकिन भगवान राम और लक्ष्मण तो है ही नहीं, तो कैसे मैं समझाऊं रामायण के बारे में? आप कहेंगे सर उनकी जगह पर किसी और से आप एक्ट करवा लीजिए और फिर आप उस एक्ट से हम इस चीज को समझ जाएँगे। तो बच्चे मेरा सवाल है, जो एक्ट कर रहे हैं क्या ये ओरिजिनल भगवान राम और लक्ष्मण है? नहीं, वो ओरिजिनल में नहीं है ना, तो वो ओरिजिनल में नहीं है, या आप ये अजम्पशन लेके चल रहे हैं कि ये उनकी जगह पर है, तो वो ओरिजिनल नहीं होने की वजह से क्या स्टोरी भी आपके फेक हो जाएगी? नहीं ना, नहीं ना, स्टोरी में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसे ही यहां पर मेरे सामने भी चैलेंज है कि मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल को समझाना है, बट उसको एक्सप्रेस करने के लिए कोई न्यूमेरिकली टर्म्स नहीं है। तो यहां पर भी मैं ऐसे ही एक्ट प्ले करवाऊंगा, एक अजम्पशन ले रहा हूं, आपकी इकोनॉमिक्स में अजम्पशन लिया गया है। हाँ, सेटिस्फेक्शन लेवल को भी मेजर कर सकते हैं, हाँ सेटिस्फेक्शन लेवल को भी न्यूमेरिकली टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं। यह आपके इकोनॉमिक्स में अजम्पशन लिया गया है, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। क्लियर है? तो अब आप कहेंगे ठीक है सर, लेकिन बेटा ध्यान रखना ये एक अजम्पशन है, क्योंकि समझाने के लिए चीजों को, तो इसको समझा रहे हैं, एक अजम्पशन है, बट इसका मतलब ये मत समझाना कि जो इसका कॉन्सेप्ट है वो भी आपका अजम्पशन है, वो भी आपका फेक है। नहीं, कॉन्सेप्ट बिल्कुल रियल ही मैं डिलीवर कर रहा हूं, बस मैं एक्ट किसी और से भी करवा रहा हूं। क्लियर है? मेरी बात समझ में आया नहीं है आपको? जैसे रियल स्टोरी बेस्ड मूवी बनती है ना, वो लोग तो है नहीं, तो उनकी जगह पर किसी और से एक्ट प्ले करवा करके उस स्टोरी को समझाया जाता है। ऐसे ही सेटिस्फेक्शन लेवल को मेजर करने के लिए प्रैक्टिकल लाइफ में तो कोई स्टैंडर्ड यूनिट नहीं होती है, लेकिन समझाने के लिए अजम्पशन लिया जा रहा है। क्या?
यूटिल्स सेटिस्फेक्शन लेवल को हम जिसमें एक्सप्रेस करते हैं ना, जैसे वेट को हम जिसमें एक्सप्रेस करते हैं वो है केजी, डिस्टेंस को जिसमें एक्सप्रेस करते हैं वो है हमारा किलोमीटर, टाइम को जिसमें हम मेजर करते हैं वो हमारा आवर, हम टेम्परेचर को जिसमें हम एक्सप्रेस करते हैं डिग्री सेल्सियस। उसी तरीके से सेटिस्फेक्शन लेवल को भी आपके इकोनॉमिक्स में जिस फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, जिस टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं, जिस यूनिट में एक्सप्रेस करते हैं, उसका नाम है यूटिल्स। क्लियर है? समझ में आया आपको? तो सेटिस्फेक्शन लेवल को आज से किस फॉर्म में एक्सप्रेस करोगे? यूटिल्स में। जी मुझे इतने यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, ये नहीं बोलोगे मुझे पांच किलो का संतुष्टि मिली, नहीं, मुझे पांच किलोमीटर की संतुष्टि मिली, नहीं, मुझे पांच घंटे की संतुष्टि मिली, नहीं, मुझे पांच डिग्री सेल्सियस की, नहीं, मुझे फाइव यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल को किससे मेजर करते हैं हम? यूटिल्स में। तो हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है? What is meant by utils? Utils is the units, utils is the units which measures the satisfaction of the consumer, जो कि कंज्यूमर के सेटिस्फेक्शन लेवल को मेजर करता है। क्लियर है? न्यूमेरिकली फॉर्म में ये हमें एक्सप्रेस करता है। मेरी बात समझ गए आप? क्लियर है? तो अब आपको चीजों को क्लियर करने के लिए, आगे चैप्टर में बढ़ने के लिए, आगे चैप्टर में समझाने के लिए बेटा आपको मैं कोई चीज कंज्यूम करूंगा तो उसको मैं न्यूमेरिकली फॉर्म में एक्सप्रेस करके भी दिखाऊंगा, और मैं लेकिन साथ में बताऊंगा ये यूटिल्स है। क्लियर है? समझ में आया? इससे आपको कॉन्सेप्ट समझाने में मुझे भी आसानी होगी और आपके लिए भी आसान रहेगा। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन समझ में आया आपको? बिल्कुल इसी तरीके से हम बिल्कुल जीरो लेवल से क्वेश्चन आंसर टाइप आगे बढ़ते चले जाएंगे और पूरे चैप्टर को हम ऐसे ही कवर करेंगे और आपको कोई भी बुक परचेस करने की नीड नहीं है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाएं, मेरी पीडीएफ होगी, उस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लें, वो टाइप की हुई पूरी का पूरा मेरी खुद की बुक है, वो मेरे आनंद कुमार के नाम से आप, वो आपको पीडीएफ में अवेलेबल आपकी हो जाएगी। क्लियर है बच्चे? और एग्जाम में hundred out of hundred marks achieve करने के लिए सफिशिएंट है मेरी पीडीएफ और बहुत ही आपके लिए बेहतर है। क्लियर है बच्चे? तो अब आइए हम आगे कंटिन्यू करते हैं। हाँ जी बच्चे, आगे कंटिन्यू करते हैं इसको हम। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन द मार्जिनल यूटिलिटी। तो बच्चे इस क्वेश्चन को समझने के लिए हम यहां पर एक इमेजिनरी शेड्यूल ले रहे हैं जिससे इसको हम अच्छी तरीके से क्लियर कर सकें। तो बच्चे अगर मैं एक बहुत ही आसान सी लैंग्वेज में अगर मैं आपसे बोलूं, बहुत इजी लैंग्वेज में अगर मैं आपसे बताऊं कि ये मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है, तो अगर आप कोई भी यूनिट कंज्यूम करते हैं आप एक आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं तो जो यूनिट आपने अभी रिसेंट में जो अभी आपने कंज्यूम किया है, ये यूनिट आपको जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, इसी सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं, मार्जिनल यूटिलिटी। तो जो भी यूनिट आप कंज्यूम कर रहे हो वो वाला यूनिट जो अभी आपने कंज्यूम किया हुआ है, इस यूनिट ने आपको क्या सेटिस्फाइड किया है, ये मार्जिनल यूटिलिटी है। अगर मैं एक गिलास पानी पी रहा हूं तो इस एक गिलास पानी से मुझे कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, ये मार्जिनल यूटिलिटी है। इससे पहले मैं कितने गिलास पानी पी चुका हूं, इससे पहले मुझे क्या सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, इससे इसका कोई लेना देना नहीं है। अभी रिसेंट में जो यूनिट मैं कंज्यूम कर रहा हूं वो यूनिट मुझे क्या दे रहा है, जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल देता है उसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। क्लियर है बच्चे, समझ आया आपको? जरा इसको एक इमेजिनरी शेड्यूल से हम जरा समझते हैं इन चीजों को। तो बच्चे मान लीजिए आप आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं, तो आप यहां पर आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं तो ये आइसक्रीम की यूनिट्स है कि आप जीरो आइसक्रीम, जब आप आइसक्रीम नहीं खा रहे हैं तो उस समय सिचुएशन क्या है, जब आप एक आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं, जब आप सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं, जब आप थर्ड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, ये आपके यूनिट्स हैं, किसी कमोडिटी की क्वांटिटी है जो आप कंजम्पशन कर रहे हैं। क्लियर है बच्चे? अब आप इस चीज को देखें, अगर आप जीरो आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं तो यहां पर मान लीजिए आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कुछ भी डिसाइडेड नहीं है, क्योंकि जब आपने कुछ कंज्यूम ही नहीं किया तो आप कैसे कह सकते हो कि सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है आपकी, तो नॉट डिफाइंड है। जब आप फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम करते हैं तो उस आइसक्रीम से आपको अपना एक अलग लेवल का सेटिस्फेक्शन लेवल आपको जरूर मिलेगा। क्लियर है? तो आपको फर्स्ट आइसक्रीम से एक सेटिस्फेक्शन लेवल आपको बच्चे मिलेगा। तो फर्स्ट आइसक्रीम से कुछ भी हो सकता है, मेरे इमेजिनरी शेड्यूल मैंने बोल दिया है स्टार्टिंग में ही, आपके ऊपर है, आप कुछ और शेड्यूल बना लीजिए, ये आपके ऊपर है बच्चे। बच्चे आपको कॉन्सेप्ट ही तो समझाना है, तो कॉन्सेप्ट समझाने के लिए मैं कुछ भी एग्जाम्पल, कुछ भी अजम्पशन ले सकता हूं, बट कॉन्सेप्ट ही तो क्लियर करना है। समझ में आया नहीं है आपको? तो कुछ भी आप ले सकते हैं। तो मैंने खैर ये लिया है, तो आप इसको इस पे फोकस करेंगे। देखिए बच्चे, फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम किया तो फर्स्ट आइसक्रीम के कंजम्पशन से एक मुझे एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। मैं उसको कह रहा हूं कि वो सेटिस्फेक्शन लेवल को मैं न्यूमेरिकली एक्सप्रेस कर देता हूं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि अजम्पशन है, मान लीजिए कि मुझे 8 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल किसमें एक्सप्रेस होता है, यूटिल्स में। तो मुझे 8 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मुझे मिला है फर्स्ट आइसक्रीम से। तो एक सिंगल यूनिट, एक इंडिविजुअल यूनिट, लास्ट यूनिट आप कंजम्पशन से उससे जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। तो इस आइसक्रीम से 8 मिला है, इस आइसक्रीम से 8 मिला है, तो ये क्या है आपका, ये आपका मार्जिनल यूटिलिटी है।
अब बच्चे मैं सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहा हूं, सेकंड, तो अब देख रहा हूं कि मुझे ये सेकंड आइसक्रीम क्या देगी, उसको छोड़ो, पहले आपने कंज्यूम करा, पहले ने क्या दिया। अब जो आप कंज्यूम कर रहे हो रिसेंट में सेकंड आइसक्रीम, ये सेकंड आइसक्रीम आपको क्या सेटिस्फेक्शन लेवल देगी? तो ये सेकंड आइसक्रीम आपको 6 यूटिल देगी, सेकंड आइसक्रीम। तो जो सेकंड आइसक्रीम आपको सेटिस्फेक्शन लेवल दे रही है 6 यूटिल, ये मार्जिनल यूटिलिटी है, क्योंकि ये एक इंडिविजुअल एक सिंगल यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, वो भी किस यूनिट से? सेकंड यूनिट से। तो सेकंड यूनिट की मार्जिनल यूटिलिटी क्या है? दो, मतलब छह, सॉरी सिक्स। तो सेकंड यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है आपका? 6। अब आपके माइंड में एक डाउट आया होगा, सर फर्स्ट आइसक्रीम से अगर 8 मिला तो जरूरी है क्या सेकंड आइसक्रीम से 8 क्यों नहीं हुआ, या 8 से ज्यादा क्यों नहीं हुआ, 8 से कम ही क्यों हुआ? तो बच्चे आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि किसी भी कमोडिटी को कंजम्पशन करने से आपको आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहेगा यह डिपेंड उस कमोडिटी की क्वालिटी पे नहीं करता है, यह डिपेंड किस चीज पे करता है? यह डिपेंड आपकी नीड्स पे करता है। जितनी ज्यादा प्यास लग रही होगी वो पानी आप उतना ही आपको एंजॉय करोगे, जितनी कम प्यास लग रही होगी वो पानी आप उतना ही कम एंजॉय करोगे। अगर आपको प्यास नहीं लग रही है तो वो एक गिलास वाटर आप एंजॉय नहीं करोगे। तो आपको क्या सेटिस्फेक्शन लेवल मिलने वाला है ये किन चीजों पर डिपेंड करता है, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहने वाला है ये आपका आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। तो बेटा फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम करा तो आपको मिल गया 8 यूटिल। जब after first ice cream consumption, एक आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद जब आपने फर्स्ट आइसक्रीम को आपने कंज्यूम करा तो कंजम्पशन कर लेने के बाद आपकी नीड्स कुछ तो सेटिस्फाइड हुई होगी। तो क्या अब आपकी नीड्स पहले जितनी बनी हुई है या पहले से कम है? अब आपकी नीड्स पहले से कम हो जाएगी, तो वो सेम क्वालिटी होने के बाद भी आपको पहले से कम सेटिस्फाइड करेगा। क्यों? क्योंकि आपकी नीड्स अब पहले से कम है और सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। तो सेकंड आइसक्रीम बच्चे आपको कितना सेटिस्फाइड करेगी? सेकंड आइसक्रीम आपको 8 है पहला, तो आप अगर ये अगर आप 100 भी मान सकते थे, बट सेकंड 100 नहीं हो सकता, मोर देन 100 नहीं होगा। सेकंड आइसक्रीम आपको कम ही सेटिस्फाइड करेगी क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है और फर्स्ट आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद हमारी नीड्स फुलफिल हुई है कुछ लेवल तक, हमारी नीड्स पहले जितनी नहीं है, तो सेकंड आइसक्रीम से भी हमें पहले जितना सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा, पहले से कम नीड्स रह जाएगी तो पहले से कम सेटिस्फेक्शन लेवल हमें मिलेगा। तो अगर आप 100 लेते तो फिर आपको यहां पर 95, 99 कुछ भी, बट 100 से लेस करना था आपको। तो सेकंड आइसक्रीम से यहां पर मैं क्या कह रहा हूं, मैं तो यहां पर अपना एग्जांपल फोकस कर रहा हूं। फर्स्ट आइसक्रीम से 8 यूटिल, तो सेकंड आइसक्रीम से 6 यूटिल्स। तो हर एक इंडिविजुअल, हर एक ईच, हर एक लास्ट यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं।
थर्ड आइसक्रीम कंज्यूम किया, अब आपने दो आइसक्रीम कंज्यूम कर चुके हो, अब आपकी नीड्स और फुलफिल हो चुकी है, अब आपकी नीड्स पहले से भी कम है, इसलिए अब आपको सेम क्वालिटी होने के बाद भी सेटिस्फेक्शन पहले से कम मिलेगा। थर्ड आइसक्रीम आपको चार दे रहा है और फोर्थ आइसक्रीम आपको टू सेकंड टू यूनिट्स दे रहा है। और एक टाइम जरूर ऐसा आएगा कि आपकी कोई चीज कितनी फेवरेट क्यों ना हो, अगर आप उसका कंजम्पशन करेंगे तो एक टाइम जरूर ऐसा आएगा कि आपकी नीड फुलफिल हो जाएगी। नीड फुलफिल होने का मतलब होता है कि अब आपको उसकी और नीड नहीं है। जब आपको उसकी नीड नहीं है फिर भी आप उस आइसक्रीम को कंजम्पशन करोगे तो फिर आपको उससे सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिलेगा? आपको जीरो मिलेगा, आपकी नीड है ही नहीं। उसके बाद अगर आपने कंजम्पशन करा, जब आपको नीड ही नहीं फिर कंजम्पशन कर रहे हो, तो आपकी हेल्थ पे इसका नेगेटिव इंपैक्ट भी पड़ सकता है। उसको डिसयूटिलिटी कहते हैं, मतलब कि माइनस में यूटिलिटी कहते हैं। तो बच्चे each single individual last unit से जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं? उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट? तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहेंगे। क्लियर है बच्चे? समझ में आया आपको मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है? पहले हम मार्जिनल यूटिलिटी पे फोकस कर रहे हैं, टोटल यूटिलिटी पे हम फोकस थोड़ी देर बात करेंगे। क्लियर है? समझ में आया आपको ये? अब आपको बात करते चलिए, अब बात कर लेते हैं हम टोटल यूटिलिटी की। तो टोटल यूटिलिटी का मतलब होता है अब तक जितनी भी यूनिट को कंज्यूम कर चुके हो उन सबसे कितना आपको मजा आया है, उन सबसे कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं टोटल यूटिलिटी। क्लियर है बच्चे? इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे टोटल यूटिलिटी। अब आप देखिए फर्स्ट आइसक्रीम से आपका जो एक सेटिस्फेक्शन लेवल है वो आपका आठ यूटिल्स है। बच्चे फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम किया आपने तो आपको क्या मिला? आठ यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला आपको। किससे? फर्स्ट आइसक्रीम से आपको मिला है। तो हर एक ईच यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। तो अब तक आपने कितने टोटल यूनिट कंज्यूम कर लिए? अभी तक एक ही करा, तो अब तक टोटल यूटिलिटी क्या मिला आपको? आठ। अब सेकंड आइसक्रीम आप कंज्यूम कर रहे हैं तो सेकंड वाला आपको फर्स्ट के कंपेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा, और इसने भी जरूर दिया है, इसने भी सेटिस्फाइड जरूर किया है आपको, लेकिन सिक्स यूटिल सेटिस्फाइड किया है। तो अब तक आप टोटल कितने यूनिट को आप कंज्यूम कर चुके हैं? अब तक बच्चे टोटल कितने यूनिट को आप कंज्यूम कर चुके हैं? दो यूनिट। तो सेकंड यूनिट से क्या मिला? मतलब एक सिंगल यूनिट की बात कर रहा हूं मैं, तो आप बोलेंगे छह मिला।
सेकंड यूनिट से, इसको मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। और अब तक दो यूनिट कंज्यूम कर चुके हो, पहले वाले से भी और सेकंड वाले से भी, दोनों से कितना आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, इसको हम बोलते हैं टोटल यूटिलिटी। नाम से ही क्लियर है, टोटल यूटिलिटी। अब तक जितने यूनिट आपने कंज्यूम करा है उन सबसे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल का सम क्या होता है आपका, टोटल यूटिलिटी होता है। तो ये फर्क है, सेकंड से 6 मिला और दो आइसक्रीम से अब तक टोटल मुझे 14 यूटिल मिल चुका है। फर्स्ट से 8, सेकंड से 6, तो दोनों से कितना हो गया 14 यूटिल्स। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको ये? तो आपका ये 14 यूटिल्स आपका हो गया total satisfaction level. Third ice cream, अभी अभी जो रिसेंट में आइसक्रीम कंज्यूम किया आपने, इस थर्ड आइसक्रीम ने क्या सेटिस्फेक्शन लेवल दिया आपको? इस थर्ड आइसक्रीम ने आपको जो है फोर्थ यूटिल दिया है। क्या दिया है आपको? आपको फोर्थ यूटिल दिया है थर्ड आइसक्रीम ने। तो एक सिंगल यूनिट आपको क्या सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, उसको मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। और अब तक तीनों आइसक्रीम से, पहले दोनों से और थर्ड से भी, इन तीनों से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, तीनों को मिला करके बात करेंगे तो टोटल यूटिलिटी होता है वो। तो तीनों से कितना मिला आपका 18, और ऐसे ही फोर्थ आइसक्रीम ने आपको 2 दिया। जैसे जैसे आप कंजम्पशन करेंगे नेक्स्ट यूनिट आपको सेटिस्फेक्शन लेवल पहले की कंपेरेटिवली कम देगा। क्यों कम देगा? क्योंकि आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है और कंजम्पशन के साथ साथ आपकी नीड्स फुलफिल होती चली जाती है, नीड कम रह जाती है, सेटिस्फेक्शन लेवल भी कम मिलता है। तो अब आपके पास में कितना हो गया 20। और फिफ्थ आइसक्रीम आप जब फुल्ली सेटिस्फाइड हो चुके हैं तो फिफ्थ आइसक्रीम कंजम्पशन से उससे कुछ मजा नहीं आया, क्योंकि आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो चुके हैं, तो कुछ मजा नहीं आया। तो 4 पे भी 20 था, पांचवें से कुछ मिला ही नहीं, जब पांचवें से कुछ मिला ही नहीं जब, तो पांचों से तो उतना ही रहेगा जितना 4 पे था, तो पांचों से टोटल यूटिलिटी क्या आपका 20 है। और 6 आइसक्रीम आपने उसके बाद भी कंजम्पशन कर लिया, जब आपको उसकी नीड्स भी नहीं है, आपका बिल्कुल मन नहीं है, फिर भी फोर्सफुली किसी ने कंजम्पशन करवा दिया, तो आपकी हेल्थ पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा, वो डिसयूटिलिटी में कन्वर्ट हो जाएगा, जो अब तक टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल था वो आपका कम हो जाएगा। तो आपको बेसिकली क्या समझ में आया अभी तक marginal utility, each single last unit से जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं, और अब तक सभी यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला हमें उसे हम टोटल यूटिलिटी कहते हैं। तो आइए अब इसमें आपको एक चीज और समझना होगा बच्चे, अगर मैं इसको एग्जांपल से समझता हूं तो जरा एक चीज को जरा आप समझिए। फॉर एग्जांपल मान ले मैं यहां पर इसको मिस कर रहा हूं, ये मैंने मिस कर दिया इधर। आपको बताना है कि सेकंड आइसक्रीम से मेरा एमयू क्या है, मतलब कि मुझे मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिला सेकंड वाले आइसक्रीम से। सेकंड आइसक्रीम जब मैंने कंज्यूम करा तो उसने मुझे कितना सेटिस्फाइड किया, आपको ये बताना है बच्चे सेकंड आइसक्रीम से। तो देखिए फर्स्ट से तो 8 और 2 आइसक्रीम से चौदह। तो इसका मतलब हो गया फर्स्ट से आठ और दो आइसक्रीम से फोर्टीन। तो अब तक फोर्टीन मिल चुका है मुझे, यहाँ तक दो आइसक्रीम से फोर्टीन मिल चुका है, इससे पहले वाले से मुझे आठ मिला है। तो इसमें जो इंक्रीमेंट हुआ है, जो इसमें एडिशन हुआ है, पहले आठ था अब चौदह, एडिशन कितना हुआ, एडिशन सिक्स हुआ। तो ये एडिशन क्यों हुआ, क्योंकि मुझे नेक्स्ट यूनिट से मिला होगा, तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है आपका, सिक्स है। तो ये मार्जिनल यूटिलिटी हो गया। तो addition of total utility is called marginal utility, क्योंकि जो भी टोटल यूटिलिटी में एडिशन हो रहा है ये किसकी वजह से हो रहा है, एक एक्स्ट्रा यूनिट के कंजम्पशन की वजह से हो रहा है। तो वो एडिशन आपका एक particular single individual extra unit से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, तो इसलिए वो उसका क्या हो गया, मार्जिनल यूटिलिटी आपका हो गया। चलिए मैं आपसे पूछता हूं कि जरा बताइए पांचवे का आपका, आपका फोर्थ का आपका मार्जिनल यूटिलिटी क्या है, फोर्थ का मार्जिनल यूटिलिटी क्या है। तो आप यही कहेंगे कि आपके पास में तीन का तो टोटल बीस है, सॉरी तीन का तो अट्ठारह है, तीन यूनिट का तो टोटल सेटिस्फेक्शन अट्ठारह है, और चार एक और कंज्यूम कर लिया तो अब चारों से आपको बीस मिल रहा है, तीन से अट्ठारह और चार से बीस, तो चौथे से क्या मिला, तो चौथे ने दो दिया होगा तभी तो आपका चारों से बीस हुआ। तो मतलब ये हुआ कि addition of total utility is called marginal utility. मेरी बात समझ रहे हैं आप बच्चे, क्लियर है, कोई डाउट क्लियर है बच्चे? तो addition of total utility is called marginal utility. तो यहां से आपको एक चीज और समझ में आ गई होगी, वो क्या, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे यहां पर पूछूं एक एग्जांपल के तौर पे कि जरा मुझे आप बताएं, मैंने क्या पूछा आपसे कि मार्जिनल यूटिलिटी मुझे बताएं जरा फोर्थ यूनिट की। तो क्या करा आपने, टोटल यूटिलिटी चार यूनिट की, अब तक चारों से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल चुका है बीस, माइनस कर दिया टोटल यूटिलिटी तीन की, अब तक चारों से इतना मिल चुका है, इससे पहले तीन तक से कितना मिल चुका था टोटल यूटिलिटी थ्री यूनिट, ये थ्री क्या है फोर से एक लेस पीछे वाले तक का, और इसको माइनस कर दिया आपने तो आपको पता लग गया मार्जिनल यूटिलिटी फोर्थ यूनिट। तो चारों से टोटल सेटिस्फेक्शन क्या मिला था आपको बीस, और आपको चार से पहले तो चार आइसक्रीम तक तो आपको बीस मिला था, इससे पहले तीन आइसक्रीम तक आपको कितना मिला था, तो चार से एक लेस है ये, ये तीन को लिख सकता हूं मैं कि ये चार है तो ये क्या है, चार से माइनस एक कम। तो total satisfaction level fourth unit चार का चाहिए था तो चार तक का टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल ले लिया आपने, और चार यूनिट से पहले तक का टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल ले लिया, पहले तक का मतलब फोर माइनस वन का ले लिया, कितना अट्ठारह। तो आपका एम यू फोर कितना आपका मिला, एम यू फोर आपको टू यूटिल्स आपको मिला, यूटिल्स इसमें सेटिस्फेक्शन को एक्सप्रेस करते हैं। क्लियर है बच्चे, समझ में आया, कोई डाउट? अब आप देखें जरा इसमें क्या कहता है ये मार्जिनल यूटिलिटी को। Marginal utility is the Additional utility derived from the consumption of the one more unit of the given commodity. एक एक्स्ट्रा यूनिट को कंजम्पशन करने के बाद टोटल यूटिलिटी में जो एडिशनल होता है उसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। It is the utility derived from the last unit of a commodity. जो लास्ट यूनिट कंजम्पशन करते हैं उससे जो सेटिस्फेक्शन मिलता है उसको हम क्या बोलते हैं? मार्जिनल यूटिलिटी। क्लियर है? अब मार्जिनल यूटिलिटी को इसके ऊपर एमसीक्यूज में वन मार्क्स का क्वेश्चन आता है फॉर्मूला के ऊपर। तो फॉर्मूला देखिए, अगर मुझे मार्जिनल यूटिलिटी एन टर्म्स तक का चाहिए तो मुझे टोटल यूटिलिटी भी एन टर्म्स का चाहिए। जैसे मुझे अगर चार तक फोर्थ का चाहिए था मार्जिनल यूटिलिटी, तो फिर मुझे टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल चार का चाहिए था। तो अगर मुझे एनथ टर्म का चाहिए था कि एनथ टर्म मुझे कितना सेटिस्फाइड कर रही है, तो आपको एन टर्म तक का टोटल यूटिलिटी पता होना चाहिए। उसके बाद आपको एन टर्म से पहले एन माइनस वन, क्लियर है, समझ में आया आपको? तो टीयू आपको total satisfaction level N unit तक का होना चाहिए और एन यूनिट से पहले तक का टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल होना चाहिए। उसका जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, वो मार्जिनल यूटिलिटी एन टर्म्स का होगा। और इसको आप ऐसे भी एक्सप्रेस कर सकते हैं किस तरीके से कि चेंज इन टोटल यूटिलिटी, जो चेंज आपके टोटल यूटिलिटी में आपके यहां पर आ रहा है वो क्या है, change to change in total utility and change in आपका क्वांटिटी डिमांडेड। तो चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड आपका यहां पर क्या आ रहा है, क्लियर है बच्चे? तो चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड आपका वन आ रहा है, तो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या आपका मिल रहा है, आपको टू मिल रहा है। तो इसको दो तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। एमयू को कैलकुलेट करने के दो स्ट्रक्चर हैं, एक T U N minus T U N minus one और एक आपके पास में है change in total satisfaction level और divided by change in units. Clear है, समझ में आया बच्चे? ये आपका क्या है, ये आपका है मार्जिनल यूटिलिटी। क्लियर है बच्चे? अब बच्चों हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आ गए हैं, डिफाइन द टोटल यूटिलिटी। तो बच्चे आपको पता है कि अब तक हम जितने भी यूनिट कंज्यूम कर चुके हैं उन सब यूनिट से हमें जो भी टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है उसको हम टोटल यूटिलिटी कहते हैं। फॉर एग्जांपल फर्स्ट आइसक्रीम से आठ मिला, देन हमने सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम की तो हमें हमारा satisfaction level first ice cream consumption के बाद हमारा वो सेकंड आइसक्रीम से कम रहेगा क्योंकि हमारी नीड्स कम हो गई है, वो सिक्स है। तो अब तक बच्चे दो आइसक्रीम कंज्यूम कर चुका हूं, तो दोनों से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, तो दोनों से पहले से आठ, तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल आठ है। एक और आइसक्रीम कंज्यूम कर लिया, लास्ट वन सेकंड से सिक्स, तो अब तक दो आइसक्रीम कंज्यूम कर चुका हूं, दोनों से कितना मिला आपको, दोनों से कह रहा है कि दोनों से मिला करके पहले से आठ, सेकंड से सिक्स, दोनों से फोर्टीन। तो टोटल यूटिलिटी का मतलब ये होता है कि अब तक आपने जितने यूनिट को कंज्यूम किया है उन सभी यूनिट से जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं, टोटल यूटिलिटी। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? अब आपने यहां पर थर्ड आइसक्रीम कंज्यूम किया, इससे फोर मिला आपको, तो अब तक तीनों से कितना आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल चुका है? तो अब दो से तो अब तक चौदह मिल चुका था, थर्ड से फोर, तो तीनों आइसक्रीम से आपको अट्ठारह। तो अब तक आपने जितने भी यूनिट का कंजम्पशन करा उन सभी यूनिट से जो भी आपको टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है ये आपका क्या होता है, टोटल यूटिलिटी होता है। तो टोटल यूटिलिटी बच्चे, अगर फॉर एग्जांपल मैं आपसे पूछ रहा हूं यहां पर कि टी यू, फॉर एग्जांपल बच्चे कि टी यू टोटल यूटिलिटी जरा मुझे बताएं तीन यूनिट का, तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट यूनिट से कितना मिला आपको, फर्स्ट यूनिट से कितना मिला आपको आठ, सेकंड यूनिट से कितना मिला आपको, सेकंड यूनिट से एक सिंगल यूनिट की बात कर रहे हो, और आपको थर्ड यूनिट से कितना मिला, तो एक सिंगल यूनिट की बात कर रहे हो तो आप मार्जिनल यूटिलिटी की बात कर रहे हो, फर्स्ट से कितना मिला, सेकंड से कितना मिला, थर्ड से कितना मिला, तो आपका टोटल यूटिलिटी ऐसे निकालोगे। ऐसे ही आपके पास में एन टर्म तक का आपका टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है, तो फर्स्ट से कितना मिला, सेकंड से कितना मिला, एन तक कितना मिला आपको, उन सबका सम करोगे और फर्स्ट सेकंड हर एक इंडिविजुअल यूनिट से मिलने वाले सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल यूटिलिटी हम कहते हैं। क्लियर है बच्चे? तो बेसिकली टोटल यूटिलिटी क्या है, ये एडिशन ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी भी आप कह सकते हो, एमसीक्यूज में इसका फॉर्मूला आ जाता है। अब देखिए, define the total utility. Total utility refers to the total satisfaction, total satisfaction obtained from the consumption of all possible units of a commodity. जितने भी यूनिट्स को आपने कंजम्पशन करा है उन सबसे मिलाकर के जो भी आपका टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल है उस टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं, हम टोटल यूटिलिटी कहेंगे। और इसका एमसीक्यूज में फॉर्मूला जो आता है आपका वो आपका टी यू एन, अगर आपको कैलकुलेट करना है एन टर्म तक का टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल तो M U one plus M U two plus M U three plus till M U N तक। क्लियर है बच्चे? हाँ जी बच्चे, अब हम आपके इकोनॉमिक्स में डायग्राम के रोल को समझेंगे। बेटा आपके इकोनॉमिक्स में डायग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। आप अपने एग्जाम में आंसर कितने भी अच्छी तरीके से लिख रहे हो, लेकिन अगर आपके डायग्राम गलत हैं तो वहीं पर आपके मार्क्स कट जाते हैं। तो इसलिए आपके पूरे इकोनॉमिक्स में डायग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। अब बेटा आपके माइंड में एक डाउट होगा कि सर ये डायग्राम है क्या और हमारे इकोनॉमिक्स में इसका क्या रोल है। तो बच्चे जैसे कि किसी भी स्टोरी को बुक में पढ़ना एक अलग चीज है और उस स्टोरी को थिएटर पे जाकर के समझ देखना वो एक अलग चीज है, दोनों में बहुत फर्क है। तो इसी तरीके से आप इकोनॉमिक्स के किसी भी कॉन्सेप्ट को पढ़ोगे तो दो तरीके से उसको पढ़ोगे और दोनों तरीके से एग्जाम में एक्सप्रेस करना होगा। एक तो वर्बली जो थ्योरी में आप लिखोगे और एक उसी थ्योरी को पिक्चर के फॉर्म में आपको एक्सप्रेस करना होगा। तो डायग्राम कुछ और एक्सप्रेस नहीं करता है, ये अपनी ही थ्योरी को एक शॉर्ट तरीके से एक पिक्चर के फॉर्म में एक्सप्रेस करता है।
तो आपके जो एग्जामिनर होंगे एग्जाम में वो आपके डायग्राम से ही आपके आंसर को कलेक्ट करेंगे, आपके डायग्राम से ही आपकी थ्योरी को समझेंगे वो। अगर आपने डायग्राम में ही गड़बड़ी कर दी तो फिर वहाँ पर आपका जो है स्कोर नहीं कर पाओगे। इसलिए बहुत सीरियस लेना है अपने इकोनॉमिक्स में डायग्राम को। और डायग्राम में स्टार्टिंग में एक बच्चे बता देता हूँ, क्योंकि आपको डायग्राम पेंसिल से ही एग्जाम में बनाना है, स्केल का यूज करना है, प्रॉपर तरीके से डायग्राम को फॉलो करना है। अगर आप कैजुअली डायग्राम को बना के चलेंगे रफली, तो उसमें आपका इकोनॉमिक्स का पूरा पेपर अटेम्प्ट अच्छे से करने के बाद भी आपका स्कोर 50-60% ही रह जाएगा। इसलिए स्टार्टिंग में ही मैं आपको अवेयर कर देता हूं कि आपके इकोनॉमिक्स में डायग्राम का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। अब बच्चे डायग्राम हमें कैसे पता लगेगा कि किस थ्योरी के लिए किस तरीके का डायग्राम हमें बनाना है? वो तो आपका जैसे जैसे थ्योरी आपके सामने आएगी वैसे वैसे उसका डायग्राम भी आपके सामने आएगा। उस डायग्राम को भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, वो समझता रहेगा। लेकिन थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो जाए डायग्राम का पहले। क्लियर है बच्चे? तो अभी हम डायग्राम का इंट्रोडक्शन ले रहे हैं। बच्चे डायग्राम के इंट्रोडक्शन में आपके पास में यहाँ पर सबसे पहला जो डायग्राम होता है, डायग्राम दो तरीके के होते हैं। फर्स्ट जो डायग्राम आपका होता है वो आपका देखेंगे दो चीजें होती हैं। ग्राफ की बात करें तो टेंथ में आपने अपना ग्राफ बनाया होगा, और टेंथ में आपने जब ग्राफ बनाया है तो इस तरीके से आप ग्राफ बनाते हैं, और यहाँ पर आप वाई एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है। तो आपका ये वाला सेक्शन आप हटा दो, ये तो वाई एक्सिस हो गया और एक्स एक्सिस हो गया। वाई पे जितना ऊपर जाएँगे चीजें उतनी ही बढ़ती हैं, डिजिट बढ़ जाते हैं, और एक्स पे जितना राइट पे जाओगे डिजिट उतने ही आपके बढ़ जाती हैं। तो यहाँ पर y दो चीजें होंगी हमेशा, एक y पे रिप्रेजेंट करोगे आप और एक को बेटा आप जो है x पर रिप्रेजेंट करेंगे। तो दो चीजें आपकी होती हैं, जिसको एक को आप y पे रिप्रेजेंट करते हैं और एक को आप जो है x के ऊपर आप x पे आप रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर है? तो दोनों के अंदर अगर वो दो कुछ भी चीजें हो सकती हैं, प्राइस डिमांड हो सकता है, प्राइस और सप्लाई क्वांटिटी हो सकती है, वो दो चीजें कुछ भी हो सकती है। क्लियर है बेटा? तो आपके पास में हाइट और वेट हो सकता है, दो चीजें कुछ भी हो सकती हैं। तो दो चीजों को रिप्रेजेंट करने के लिए हम ग्राफ को यूज करते हैं। अब बच्चे दो चीजों में से फॉर एग्जांपल मैं प्राइस और सप्लाई की बात कर रहा हूँ, तो प्राइस देखिए क्या हो रहा है, प्राइस इंक्रीज हुआ है, प्राइस आपका बढ़ गया, दस रुपए से बीस रुपए हो गया। तो जब प्राइस बढ़ता है तो सप्लायर के लिए ये एक बहुत अच्छी बात होती है। हम कंज्यूमर के लिए तो एक अच्छी बात नहीं है कि नेगेटिव चीज हो गई है, लेकिन सप्लायर के लिए एक अच्छी बात है, उनके लिए प्रॉफिट मार्जिन बढ़ जाता है, उनका उनका प्रॉफिट बढ़ जाता है, वो इंटरेस्टेड हो जाते हैं इस बिजनेस में, और वो सेल्स भी वो ज्यादा प्रोडक्शन करने लग जाते हैं, सेल्स ज्यादा वो करने लग जाते हैं। अगर किसी भी चीज की अच्छी कीमत मिलेगी तो एज अ प्रोड्यूसर मैं उसको ज्यादा प्रोड्यूस करूँगा। तो बच्चे सप्लाई के साथ में क्या है कि जैसे ही प्राइस बढ़ती है उसकी मार्केट में तो उसकी जो है सप्लाई भी ज्यादा हो जाती है, प्रोडक्शन भी उसका मार्केट में ज्यादा हो जाता है। तो बच्चे यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके पास में दो चीजें हैं। अगर एक आपका प्राइस और सप्लाई के बारे में बात करूँ, प्राइस इंक्रीज हुआ तो सप्लाई क्या हुआ, सप्लाई भी इंक्रीज हुआ। और प्राइस जब कम हो जाए तो सप्लायर थोड़ा सा वो डिसइंक्रीज हो जाता है, वो, वो सप्लाई में इतना इंटरेस्टेड नहीं लेता, प्रोडक्शन लेवल में उतना वो इंक्रीमेंट नहीं करता है। क्लियर है? जैसे टमाटर के रेट बहुत सस्ते हो जाएँ तो कहीं ना कहीं नेक्स्ट टाइम उसके प्रोडक्शन में कमी देखने को मिलेगी। तो जब प्राइस कम होगा तो सप्लाई भी कम होगी। तो बच्चे यहाँ पर एक चीज को समझिएगा, पहले आपको दो चीजें दी हुई होंगी, दोनों के बीच में पहले आपको रिलेशन को समझना होगा। एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, अगर दूसरे में उसी डायरेक्शन में चेंज आ रहा हो, प्राइस बढ़ गई तो सप्लाई भी बढ़ गई, और प्राइस कम हुई तो सप्लाई भी कम हुई। तो देख रहे हैं अगर एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आता है दूसरा भी उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है, एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है दूसरा भी इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है। अगर एक इंक्रीज हुआ तो दूसरा भी इंक्रीज हुआ, एक डिक्रीज हुआ तो दूसरा भी डिक्रीज हुआ। जब सेम डायरेक्शन में मूवमेंट है, जब दोनों में सेम डायरेक्शन में चेंज आता है, तो इस तरीके के रिलेशन को कहते हैं कि इन दोनों के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है। क्या कहते हैं इसको? इसको पॉजिटिव रिलेशन कहते हैं। बच्चे पॉजिटिव रिलेशन को हम पॉजिटिव स्लोप भी कहते हैं। पॉजिटिव रिलेशन बोलिए या पॉजिटिव स्लोप भी बोलिए, क्लियर है? और पॉजिटिव स्लोप में डायग्राम आप हमेशा कैसे बनाएँगे? आप लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनाएँगे। आप लेफ्ट टू राइट, आपका लेफ्ट टू राइट, आपका लेफ्ट टू राइट अपवर्ड हमेशा आप जो है डायग्राम बनाएँगे। कभी भी दो चीजों में पॉजिटिव रिलेशन है, एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है दूसरे में भी उसी डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, तो आप समझ जाइएगा कि दोनों में पॉजिटिव रिलेशन है। और पॉजिटिव रिलेशन कभी भी अगर आपको बच्चे मिल जाता है तो आप उस केस में डायग्राम कैसा बनाएँगे, आप, आप लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनाएँगे। जितने भी मैंने तीन एग्जाम्पल लिए हैं, तीनों ही डायग्राम क्या है, left to right upward, left to right upward, left to right upward. तो लेफ्ट टू राइट है, लेफ्ट से राइट है, बट ये अपवर्ड है, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड है, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड है। क्यों ऐसा डायग्राम बना रहे हैं? क्योंकि ये पॉजिटिव रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है, ये पॉजिटिव स्लोप को रिप्रेजेंट करता है। ये बताता है कि एक में जिस डायरेक्शन में चेंज करोगे दूसरे में भी उसी डायरेक्शन में चेंज होगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए प्राइस है, ये सप्लाई है, ये प्राइस है, कर्व को टच करते ही आप नीचे आ जाएँ, ये आपकी क्वांटिटी है, ये प्राइस है। जैसे ही ये सप्लाई मान लीजिए कर्व है, जैसे ही आपकी प्राइस इंक्रीज हो रही है, देख रहे हैं इंक्रीज हुआ ना, तो सप्लाई क्या हुआ, सप्लाई भी आपका पहले से बढ़ गया। प्राइस अगर कम हो जाए, देखिए कम हुआ तो सप्लाई टच करते नीचे आइए, कर्व को टच करते नीचे आना है, तो सप्लाई भी क्या हुआ, सप्लाई भी कम हो गया। तो अगर प्राइस बढ़ रहा है तो दूसरा भी सप्लाई भी बढ़ रहा है, प्राइस कम हुआ तो सप्लाई भी कम हुआ। तो पॉजिटिव रिलेशन को, पॉजिटिव स्लोप को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए इसमें जो हम डायग्राम बनाते हैं left to right upward diagram हम इसमें बनाते हैं। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं? अब बच्चे यहाँ पर अगर आप देखें, एक तो ये भी आपका, तो स-, अब तो बच्चे सबका सब लेफ्ट टू राइट अपवर्ड है, सब में आप इस चीज को देखेंगे कि अगर आप एक बढ़ा रहे हैं तो दूसरा भी आपका बढ़ रहा है। क्लियर है, सब में आपको देखने को मिलेगा। तो आप कंफ्यूज हो गए यहाँ पर, सर ये बात तो हमें क्लियर है कि एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है और दूसरे में भी उसी डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, मतलब अगर एक इंक्रीज हुआ तो दूसरा भी इंक्रीज हुआ और एक डिक्रीज हुआ तो दूसरा भी डिक्रीज हुआ, तो समझ जाएँगे दोनों के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है। और जब दोनों के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है तो यहाँ पर हमारा जो डायग्राम है वो पॉजिटिव स्लोप का बनेगा, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनेगा, ये कंफर्म है। But left to right upward तो तीन तरीके से बना सकते हैं हम, तो हमें कैसा पता लगेगा कि इन तीनों में से कौन सा डायग्राम रखना है? तो मैंने कुछ तीन आपका टेबल लिया हुआ है, इसको जरा ध्यान से देखेंगे। एक तो ये है बच्चे, ध्यान से आप देखेंगे तीनों को। इसमें देखें बच्चे कि आपका इंक्रीमेंट हुआ है, है ना, ग्रोथ हुआ है आपका, कितना हुआ है 2, ग्रोथ हुआ है कितना 2, ग्रोथ हुआ है कितना 2, इंक्रीज हो रहा है, तीनों ही इंक्रीज हो रहे हैं। 10 12 15 19 24, 10 18 24 28 29, 10 12 14 16 18, तीनों ही इंक्रीज हो रहे हैं। आप इनके रेट को भी ऑब्जर्व करेंगे, रेट का मतलब होता है चेंज क्या हो रहा है। तो इसमें आपका जो इंक्रीज हो रहा है ये सेम रेट से इंक्रीज हो रहा है, हर बार उतना ही इंक्रीज हो रहा है जितना पहले इंक्रीज हुआ था, तो ये सेम रेट से इंक्रीज हो रहा है, इसको हम कांस्टेंट रेट कहते हैं, इसको हम कांस्टेंट रेट कहते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि कांस्टेंट रेट, जो चेंजिंग रेट है वो क्या है, वो कांस्टेंट रेट है। तो कांस्टेंट रेट में हमेशा स्ट्रेट लाइन बनती है, हमेशा स्ट्रेट लाइन पड़ती है, बनती है। ये सारी जो नॉलेज वाली बात मैं आपको समझाने के लिए, आपके कंफर्ट होने के लिए बता रहा हूं, ये एमसीक्यूज में पूछे जाते हैं, 1 मार्क्स में ये चीजें पूछी जाती हैं। क्लियर है कि आपका स्ट्रेट लाइन किस केस में बनता है, जब आपका चेंजिंग रेट क्या हो, कांस्टेंट हो, जब आपका समान दर हो। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कि पहले इतना आपने बढ़ाया, पहले इतना बढ़ा, नेक्स्ट टाइम भी कितना बढ़ा आपका, नेक्स्ट टाइम भी सेम इतना बढ़ा। अगर मैं इतने ही अगर प्राइस बढ़ाऊं तो हर बार जो है ग्रोथ रेट क्या है, बिल्कुल सेम है, ऐसा स्ट्रेट लाइन ही रिप्रेजेंट करता है। बट इसमें देखेंगे अगर आप, क्लियर है बच्चे, कोई डाउट? देखें जरा इसमें, पहले कितना बढ़ा आपका, इतना, फिर कितना इंक्रीज हुआ इस सेम के लिए, फिर इंक्रीज कितना हुआ इतना। तो जो आपका ग्रोथ रेट है वो पहले कंपेटिवली ज्यादा है। जैसे देखें तो कितना ग्रोथ हुआ टू, कितना ग्रोथ हुआ थ्री, कितना ग्रोथ हुआ फोर, कितना ग्रोथ हुआ फाइव। तो जो आपका ये क्या कौन सा रेट है, जो बढ़ तो यहां भी रहा था, बढ़ तो यहां भी रहा है, बट यहां कांस्टेंट रेट से बढ़ रहा था और यहां पर इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। किस रेट से बढ़ रहा है यहां पर? यहां पर आपका इंक्रीजिंग रेट से आपका ये बढ़ रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? क्लियर है? तो बच्चे ये क्या है आपका, ये आपका इंक्रीजिंग रेट से आपका ये बढ़ रहा है। तो इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है आपका, इंक्रीजिंग रेट से बच्चे आपका ये क्या हो रहा है, ये आपका बढ़ रहा है। तो इंक्रीजिंग रेट से कभी भी बढ़े ना तो डायग्राम आप इसका ऐसे बनाएंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि सेम इतने के लिए आपका इतना बढ़ गया, फिर उतना ही आपने बढ़ाया, बट यहाँ पे रेट पहले से ज्यादा चेंजेस है। तो बढ़ ये भी रहा था, बढ़ ये भी रहा है, इनके रेट को भी ऑब्जर्व करना होता है। कांस्टेंट रेट है तो लेफ्ट टू राइट अपवर्ड, अगर आपके पास में इंक्रीजिंग रेट है तो आपका इस तरीके से थोड़ा सा आपका कॉन्केव टाइप बनाएंगे आप इस तरीके से। क्लियर है? और आप यहां देखें इंक्रीज तो इसमें भी हो रहा है, बट अगर आप ऑब्जर्व करें तो टू ऑब्जर्व करें तो यहां पर आपका इंक्रीज यहां भी हुआ है टू, तो यहां पर आपका हो गया है सिक्स, यहां देखें तो फोर, इंक्रीज तो आपके बच्चे आपके पास पे यहां पर, यहां पे एट, सॉरी एट सिक्स फोर आपके पास में वन। तो बच्चे दस अठारह चौबीस अट्ठाईस उनतीस, दस बारह पंद्रह उन्नीस चौबीस, दस बारह चौदह, तीनों ही बढ़ रहे हैं, लेकिन इसमें जो ग्रोथ देखें पहले आठ का जंप आया, फिर बढ़ा है सिक्स का जंप, तो जो ग्रोथ रेट है वो डिक्रीजिंग रेट से है, तो ये इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। क्लियर है बच्चे? और ये कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज तो सारे ही हो रहे हैं। और ये आप देखें ये बढ़ तो रहा है बट रेट क्या है इसका, डिक्रीजिंग, तो ये डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। तो बच्चे हमेशा ध्यान रखिएगा दो चीजों में पॉजिटिव रिलेशन है, मतलब अगर एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है दूसरा में भी उसी डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है दूसरे में भी उसी डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, तो इसको बोलेंगे पॉजिटिव रिलेशन। पॉजिटिव रिलेशन में पॉजिटिव स्लोप का डायग्राम बनेगा और पॉजिटिव स्लोप के डायग्राम में लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनेगा। लेफ्ट टू राइट अपवर्ड तीन तरीके से आपके हो सकते हैं, बिल्कुल straight line left to right upward, Concave type left to right upward, convex type left to right upward. Clear है ना? तो ये तीन तरीके हो सकते हैं। हमें कैसे डिसाइड करेंगे कि किस तरीके का लेफ्ट टू राइट अपवर्ड होने वाला है, उसके जो ग्रोथ रेट को देखेंगे हम। अगर कांस्टेंट रेट से ही बढ़ बढ़ रहा है तो straight line left to right upward, अगर इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है तो लेफ्ट टू राइट आपके पास में कॉन्केव शेप में अपवर्ड, और डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है तो वहां पर हम इस तरीके से अप करेंगे। क्लियर है बच्चे? तो ये डायग्राम में आपके पास में मैंने आपको फर्स्ट बताया, दो ही तरीके के डायग्राम आप पूरे इकोनॉमिक्स में देखने को मिलेंगे आपको। एक तो पॉजिटिव रिलेशन वाला, क्लियर है, और दूसरा मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। तो माइंड में सेट कर लीजिए, कभी भी जब भी हम डायग्राम बनाएंगे तो हम दोनों डाटा के बीच में देखेंगे कि भैया रिलेशन कैसा है, एक बढ़ रहा है तो दू-, दूसरा भी बढ़ रहा है, एक कम हो रहा है तो दूसरा भी कम हो रहा है, मतलब दोनों सेम डायरेक्शन में मूवमेंट करते हैं तो पॉजिटिव रिलेशन है, पॉजिटिव स्लोप है, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनाएंगे। अब लेफ्ट टू राइट अपवर्ड कैसे बनाएंगे, जरा ग्रोथ देख लेते हैं। कॉन्स्टेंट रेट से अगर बढ़ रहा है तो हम left to right upward straight line बना देंगे। अगर ये हमारा इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है तो left to right concave shape में बना देंगे। अगर हमारा डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है तो लेफ्ट टू राइट हम यहां पर कन्वेक्स शेप में बना देंगे। क्लियर है बच्चे? ये चीजें आपको अच्छे से समझ में आई। आगे बढ़े, चलिए अब मैं आपको यहां पे बता रहा हूं पूरे इकोनॉमिक्स में सिर्फ दो ही तरीके के डायग्राम होते हैं। फर्स्ट मैंने आपको पूरा डिस्कस कर लिया, अब मैं आपसे सेकंड डिस्कस करने जा रहा हूं। क्लियर है बच्चे? हाँ जी बच्चे, तो हम इकोनॉमिक्स में डायग्राम के इंपॉर्टेंस को समझ रहे हैं और उस इंपॉर्टेंस को समझते हुए आगे बढ़ रहे हैं। बच्चे वो तो जब आपका क्वेश्चन आएगा सामने तो उस क्वेश्चन के टर्म्स एंड कंडीशन उसी समय आपके सामने क्लियर होंगे, आंसर आप उसी समय समझोगे तो आप डिसीजन ले पाओगे कि यहाँ पर आपके पास में डायग्राम किस तरीके का बनेगा, कैसा रिलेशन रहेगा, और उस डायग्राम की एक्सप्लेनेशन मैं उस समय दूंगा। लेकिन हम डायग्राम पे जाने से पहले एक रफ आइडिया अपने माइंड में ले लेते हैं जिससे हमारा माइंड प्रिपेयर रहे आगे आने वाले क्वेश्चंस के डायग्राम को लेकर के। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। बच्चे आ, पूरे इकोनॉमिक्स में दो तरीके के डायग्राम आपको फेस करने को मिलेंगे। एक तो आपको पॉजिटिव रिलेशन वाला हो चुका और एक हमारा सेकंड जो कि हमारा नेगेटिव रिलेशन वाला डायग्राम है। क्लियर है बच्चे? अब हमारे पास में नेगेटिव रिलेशन वाले डायग्राम में क्या है, अगर आप देखें तो आपके पास में यहां पर प्राइस और डिमांड की मैं बात करूं तो प्राइस आपका इंक्रीज हो जाता है, जब बढ़ जाता है किसी भी गुड्स का मार्केट में, तो उस गुड्स से रिलेटेड लोगों की डिमांड क्या हो जाती है, तो जैसे ही वो बाजार में महँगी हो जाती है तो लोग क्या करते हैं, उसको कम खरीदना शुरू कर देते हैं, तो डिमांड क्या हो जाती है, कम कम हो जाती है। तो आप देख रहे हैं प्राइस और डिमांड में, ये मैं आगे सबको डिटेल में पढ़ाऊँगा, फिलहाल अभी आप रफ आइडिया ले लीजिए। प्राइस बढ़ा तो डिमांड क्या हो गया, कम हो गया, और प्राइस कम हुआ तो डिमांड क्या हुआ आपका, डिमांड आपका सस्ता होते ही लोग उसको ज्यादा लेने लग जाते हैं, तो डिमांड बढ़ जाता है। तो एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है ये बढ़ गया, तो दूसरे में उसके अपोजिट चेंज आया, वो कम हो गया। अगर ये कम हुआ दूसरा बढ़ गया। जब दो चीजों में अपोजिट डायरेक्शन में चेंज आता है तो इस केस को हम नेगेटिव रिलेशन कहते हैं। क्लियर है? तो एक में इंक्रीज हुआ तो दूसरा फिर उसके रिस्पेक्ट में डिक्रीज हो रहा है, या एक डिक्रीज हुआ तो दूसरा उसके रिस्पेक्ट में इंक्रीज हो गया, तो दोनों में दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, दोनों में दोनों सेम डायरेक्शन में मूव नहीं कर रहे हैं, तो इसको हम नेगेटिव रिलेशन कहते हैं। क्लियर है बच्चे? अब नेगेटिव रिलेशन वाले में आप इस चीज को समझिएगा कि आपका नेगेटिव स्लोप का डायग्राम बनेगा और डायग्राम का शेप कैसा रहेगा, लेफ्ट टू राइट पहले भी था अब भी है, बट अब डाउनवर्ड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड ये रिप्रेजेंट करता है आपका कि अगर एक आपका बढ़ेगा दूसरा आपका कम होगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए, ये एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा, एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा, एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा, एक बढ़ेगा तो दूसरा, ये y देखिए y बढ़ता जा रहा है और x आपका क्या होता जा रहा है, आपका कम, अगर और बढ़ाओ तो और कम, ये कम होता जा रहा है। तो अपोजिट रिलेशन को, इनवर्स रिलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए, नेगेटिव रिलेशन को रिप्रेजेंट के लिए हमें diagram left to right downward ही बनाना पड़ेगा। लेकिन ये स्ट्रेट लाइन कब बनता है, जब आपका कांस्टेंट रेट होता है। क्लियर है? आप हर बार देखें आपका क्या है, सेम रेट है। अगर मैं इसको कम बढ़ाऊं तो ये कम होगा। तो आप देखें हर बार आपका जो इसका चेंजिंग रेट है जो वो क्या है, कांस्टेंट है, बिल्कुल सेम है। तो कांस्टेंट रेट में हमेशा स्ट्रेट लाइन बनता है। अब आप इस केस पे जरा देखें तो इस केस में भी आपका ये एक नेगेटिव रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है। क्यों? क्योंकि अगर मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में अगर मैं एक्स को बढ़ाऊं तो वाई देखिए कम हो गया, एक्स को बढ़ाऊं तो वाई देखिए कम हो गया, एक्स को बढ़ाऊं तो वाई देखिए कम हो गया, एक्स को बढ़ाऊं तो वाई देखिए कम हो गया, और एक्स को बढ़ाऊं तो वाई देखिए कम हो गया। तो आप इसमें देख रहे हैं तो ये आपके पास पे नेगेटिव स्लोप है, अगर एक बढ़ रहा है तो दूसरा कम हो रहा है, तो दोनों में अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट है। तो कभी भी दो चीजों में नेगेटिव रिलेशन पाया जाएगा तो उसका डायग्राम आप क्या बना देंगे, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बना देंगे। तो ये आपका, लेकिन आप इस चीज को आपको समझना होगा, ये इंक्रीजिंग रेट वाले में होगा। पहले सिर्फ इतना इतना, अगली बार इतना, फिर ये बढ़ता जा रहा था ना आपका, तो कभी भी इंक्रीजिंग रेट का नेचर हो तो कॉन्केव शेप का होता है, ये हम आगे डिटेल में समझेंगे। क्लियर है? फर्क है इसमें, इसमें सेम रेट था, इसमें इंक्रीजिंग हर बार पहले से ज्यादा गैप आ रहा था, इंक्रीजिंग रेट, इसमें डिक्रीजिंग पहले में इतना, फिर दूसरा बढ़ाया तो ये कम हुआ, फिर बढ़ाया तो ये कम हुआ, फिर बढ़ाया तो ये कम हुआ। तो देखिए पहले ये चेंज आया, फिर ये, ये, तो चेंजिंग धीरे धीरे क्या हो रही है, कम होते जा रही है, तो डिक्रीजिंग रेट कहते हैं इसको। तो तीनों में ये चीज कॉमन है कि अगर एक बढ़ेगा तो दूसरा कम हो जाएगा, एक बढ़ेगा दूसरा कम हो जाएगा, एक बढ़ेगा दूसरा कम हो जाएगा। नेगेटिव रिलेशन को तीनों ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसलिए मैंने कहा आपको नेगेटिव रिलेशन वाला अगर कोई भी आप थियरी पढ़ रहे हैं, कोई कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, तो उसका डायग्राम नेगेटिव स्लोप का बनेगा, मतलब लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनेगा। तीन तरीके के होते हैं left to right downward. Constant rate वाला मतलब कि सेम रेट से चेंज आ रहा है तो स्ट्रेट लाइन, इंक्रीजिंग रेट से चेंज आ रहा है तो कनकेव, पहले भी कनकेव ही था। और अगर आपका डिक्रीजिंग रेट से चेंज आ रहा है तो कन्वेक्स, ये पहले भी था आपका। क्लियर है? तो आपका सेम रेट रिप्रेजेंट करता है स्ट्रेट लाइन को, इंक्रीजिंग रेट ऑलवेज कनकेव को रिप्रेजेंट करेगा एंड डिक्रीजिंग रेट ऑलवेज जो है आपका कन्वेक्स को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये तो मैंने आपको एक रफ आइडिया दे दिया, बाकी चीजें तो आपको डायग्राम, अभी मैंने आपको पूरे इकोनॉमिक्स में आप डायग्राम फेस करने वाले थे तो उस डायग्राम के बारे में मैंने आपको इंट्रोड्यूस करा है, लेकिन डायग्राम को अप्लाई कैसे करना है, किस थ्योरी में करना है, हर इंडिविजुअल थ्योरी के लिए डायग्राम आपको मैं उसमें मेंशन करके बना के समझाऊंगा, आपको उस डायग्राम पे फोकस करना है। ये थोड़ा सा मैंने आपको इंट्रोड्यूस कर दिया कि इकोनॉमिक्स में डायग्राम की क्या इंपॉर्टेंस है। इस चीज को बड़े बारीकी से आप समझेंगे, आगे आप चीजों को कंटिन्यू करते हैं। क्लियर है? अपने क्वेश्चन को अब उसके बाद कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि यहां पर आपके डायग्राम की एंट्री हो गई थी। अब डायग्राम की जब एंट्री हो गई थी तो पहले डायग्राम को हमारे लिए समझना जरूरी था। क्लियर है बच्चे? अब आगे हम क्वेश्चंस को लेते हैं और उसमें डायग्राम आएगा तो उस डायग्राम को हम जरा समझेंगे, उसमें भी बिल्कुल नए सिरे से। लेकिन मैंने बता दिया आपको पूरे इकोनॉमिक्स में दो ही तरीके के डायग्राम आपको मिलेंगे, एक पॉजिटिव स्लोप वाला लेफ्ट टू राइट अपवर्ड, और आपका एक नेगेटिव स्लोप वाला लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड। दो ही डायग्राम आपको मिलेंगे। क्लियर है? समझ में आया आपको? तो पूरे इकोनॉमिक्स में दो डायग्राम है, पॉजिटिव स्लोप वाला जब एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है दूसरे में भी उसी डायरेक्शन में चेंज आ रहा हो, अगर एक इंक्रीज दूसरा भी इंक्रीज, एक डिक्रीज तो दूसरा भी डिक्रीज, तो इसको पॉजिटिव स्लोप का हम डायग्राम कहते हैं। और पॉजिटिव स्लोप के डायग्राम में left to right upward diagram बनेगा आपका।
कांस्टेंट रेट स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है आपका, और आपका इंक्रीजिंग रेट कनकेव को और डिक्रीजिंग रेट कॉन्वेक्स को। दूसरा आपका जब एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है दूसरे में उसका रिवर्स चेंज आ रहा है, इसको नेगेटिव रिलेशन का बोलते हैं, और इसमें left to right downward diagram बनता है, straight constant rate, concave increasing rate and convex decreasing rate. इस बात को अपने माइंड में आप अच्छे से सेट कर लीजिए। अब आगे आप क्वेश्चन को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। अब यहां से आपकी हो जाती है इकोनॉमिक्स में डायग्राम की एंट्री। हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ गए हैं, और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? Define the relationship between marginal utility and total utility. Clear है बच्चे? तो आइए इस रिलेशन को हम अच्छे से समझते हैं। जैसा कि आपको पता है कि मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है, हर एक इंडिविजुअल सिंगल लास्ट यूनिट से जो भी आप किसी पर्टिकुलर एक यूनिट से कंजम्पशन से जो भी उससे सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। और अब तक जितने भी यूनिट कंजम्पशन करा हमने उन सबसे जो भी आपका अब तक का सेटिस्फेक्शन लेवल रहा टोटल कर देंगे उसको, तो वो टोटल यूटिलिटी रहता है। तो बच्चे एक बात तो कंफर्म हो गई है कि आपका total utility is the summation of marginal utility. तो कहीं ना कहीं टोटल यूटिलिटी पूरी तरीके से मार्जिनल यूटिलिटी पे डिपेंड करता है, क्योंकि जो आएगा वही जुड़ेगा उसमें। मेरी बात समझ रहे हैं आप? क्लियर है? तो अब इनके बीच में रिलेशन को समझते हैं। पहले मार्जिनल यूटिलिटी के डायग्राम की बात करें तो बेटा इकोनॉमिक्स में डायग्राम का क्या रोल है, वही इतनी ही इंपॉर्टेंस है जैसे किसी भी स्टोरी को आप वर्बली सुने और किसी भी स्टोरी को थिएटर में जाकर के आप मूवी में देखें, जो फर्क होता है ना समझने में, इसी तरीके से किसी थ्योरी को आप एक्सप्लेन करें और उसी थ्योरी को एक पिक्चर में कन्वर्ट करके एक्सप्रेस करना, वो डायग्राम का रोल प्ले करता है। तो इकोनॉमिक्स में सेम आंसर को थ्योरी में भी देना होता है और उसी आंसर को पिक्चर में एक्सप्रेस भी करना होता है। तो सेम आंसर दोनों ही एक्सप्रेस करते हैं। तो मार्जिनल यूटिलिटी तो आपको पता है क्या कहता है कि जैसे जैसे आप किसी का कंजम्पशन करते रहेंगे नेक्स्ट यूनिट से आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो क्या होगा आपका, वो आपका कम होता चला जाएगा, क्योंकि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल उसकी क्वालिटी पे नहीं आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है, और कंजम्पशन से आपकी नीड्स पहले से कम हो, होती चली जाएगी और सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता चला जाएगा। तो मार्जिनल यूटिलिटी की अगर मैं बात करूं यहां पर बच्चे, तो अगर सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर इस चीज के, तो देखें सबसे पहले आपका मार्जिनल यूटिलिटी जब तक पॉजिटिव है, फर्स्ट केस देखिए, मार्जिनल यूटिलिटी जब तक आपका पॉजिटिव है, पॉजिटिव का हाँ डिक्रीज हो रहा है मैं एग्री करता हूं, ये कम हो रहा है मैं मानता हूं, फॉल हो रहा है मैं मानता हूं, डिक्रीज हो रहा है मैं इस चीज को एक्सेप्ट करता हूं, बट मिल तो रहा है ना, पॉजिटिव तो है ना। पॉजिटिव का क्या मतलब होता है? आपकी सैलरी पिछले महीने पचास हजार थी, इस महीने सैलरी आपकी दस हजार रुपए है, सैलरी डिक्रीज हो गई मैं मानता हूं, बट पॉजिटिव सैलरी अभी भी है, इसका मतलब अभी भी आपने कुछ रिसीव जरूर किया है।
क्लियर है? तो आपका एमयू डिक्रीज हो रहा है, बट इसका मतलब ये जरूर है कि नेक्स्ट यूनिट से आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो आपको पहले के कंपेरेटिवली कम मिला है, बट नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल आपको जरूर मिला है। क्लियर है ना? अगर आप एक कोई भी टैब आप टब लगा दे, बाल्टी लगा दे और टैब स्टार्ट करें पानी का और उस टैब को थोड़ा हल्का सा बंद करें, पानी की रफ्तार कम हो जाएगी, तो क्या उस बाल्टी में पानी भरना बंद हो जाएगा? नहीं, स्लोली भरेगा बट उस पर पानी का लेवल बढ़ेगा। तो एमयू जब तक पॉजिटिव है, इसका मतलब है जब तक हमें रिसीव हो रहा है, जब तक रिसीव हो रहा है तब तक हमारा जो है सेटिस्फेक्शन लेवल टोटल यूटिलिटी में एडिशन होगा और टोटल यूटिलिटी बढ़ता रहेगा। तो जब तक आप देखिए आपका एमयू पॉजिटिव है, क्लियर है, पॉजिटिव मतलब जीरो से जो ग्रेटर वैल्यू होती है उसे पॉजिटिव कहते हैं। जीरो नहीं तो पॉजिटिव होता है, नहीं नेगेटिव होता है। जब तक पॉजिटिव है हमारे पास में तो आपका टीयू बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और जब आपका एमयू जीरो हो जाए, अब आप कहेंगे सर टीयू आपका मैक्सिमम यहां पर भी है, मैक्सिमम यहां पर भी है। बच्चे ये मैक्सिमम नहीं है आपका, आपका मैक्सिमम ये नहीं है बच्चे फोर्थ यूनिट पे। क्यों? क्योंकि आपको यहां पर यही लग रहा है कि यार अभी तो मुझे जीरो से आठ हुआ, आठ से चौदह हुआ, चौदह से अट्ठारह हुआ, अट्ठारह से बीस हुआ, तो अभी तो मेरा और बढ़ेगा total satisfaction level next unit से। तो आपको यहां पर रियलाइज नहीं हुआ था कि आपका मैक्सिमम है, आप सोच रहे थे इसमें अभी ग्रोथ होगी, जैसे ही पांचवा कंज्यूम करा इसने जीरो दे दिया। अब समझ में आ गया बेटा, अब जो चार पे बीस था, पांचवे से तो कुछ मिला नहीं, तो अब पांचों से भी बीस ही है, मतलब कि अब आपको और इसमें ग्रोथ करने वाला मार्जिनल यूटिलिटी एडिशन होने वाला वो अब खत्म हो गया है, अब इसमें और ग्रोथ नहीं होगी। इसलिए आपको यहां पर रियलाइज होता है, कहां पर आपको फिफ्थ यूनिट पे आपको रियलाइज होता है कि आपका जो ये सेटिस्फेक्शन लेवल मैक्सिमम है। यहां पर आपको लग रहा था बढ़ा, जैसे जीरो मिला तो समझ में आ गया अब नहीं बढ़ना, तो यहां रियलाइज हुआ मैक्सिमम है। तो जैसे ही आपका एमयू जीरो हो जाता है, मतलब अब आपको मिलना बंद हो जाता है, तो अब तक आपने जो भी टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल लिया वो क्या है आपका, वो आपका मैक्सिमम है। क्लियर है? टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है बेटा आपका, मैक्सिमम है। और जैसे ही आपका एमयू नेगेटिव हो जाए, जैसे ही एमयू नेगेटिव हो जाए तो आपका टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल में आपके डिक्लाइन हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आया आपको? तो आप तीन बातों को ध्यान रखेंगे रिलेशनशिप बिट में। एमयू पॉजिटिव है बट गिर रहा है, कोई बात नहीं। एमयू क्या हमारा, एमयू हमारा पॉजिटिव है, डिक्लाइन हो रहा है, कोई बात नहीं, तो हमारा जो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल है बच्चे वो इंक्रीज होगा। और एमयू जीरो हो गया मतलब रिसीव होना बंद हो गया, अब तक जितना भी आपने रिसीव करा वो क्या आपका मैक्सिमम है। और एमयू नेगेटिव हुआ, इसका मतलब क्या, टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल आपका क्या हो गया, आपका वो आपका कम होगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? अगर मैं बात करूं TU is increases so long as MU is positive. जब तक एमयू पॉजिटिव रहेगा तब तक टीयू आपका बढ़ता जाएगा। TU is maximum when MU is zero. जब एमयू जीरो हो जाता है तब आप रियलाइज करते हैं अब टोटल यूटिलिटी में और ग्रोथ नहीं होगी, वही क्या है आपका मैक्सिमम। मैक्सिमम मतलब उसमें और बढ़त नहीं होगी। TU starts decline when MU is negative. ये तीन पॉइंट समझ में आ गया। बात करते हैं डायग्राम की, तो मैंने समझाया डायग्राम का क्या रोल है। इकोनॉमिक्स के आंसर को दो तरीके से एक्सप्रेस करना होता है, एक थ्योरी में एक डायग्राम में, दोनों सेम बात ही एक्सप्रेस करती हैं। क्लियर है? तो अब आए डायग्राम की बात करें तो first of all total utility को जरा आप देखें तो टीयू बच्चे आपका क्या हो रहा है, टीयू पहले बढ़ रहा है ना, जीरो, आठ, चौदह, अठारह, बीस, उसके बाद एक स्टेबिलिटी है, फिर फॉल हो रहा है। तो ये टीयू का डायग्राम मैंने ऐसा बनाया। टीयू क्या हो रहा है, जैसे जैसे आप यूनिट का आप कंजम्पशन करते रहेंगे, नीचे आपका क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यहां पर टोटल यूटिलिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आपने टेंथ क्लास में ग्राफ बनाया होगा, ग्राफ में आपको पता है ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है। एक्स एक्सिस पे जितना आगे जाते हैं नंबर उतने बढ़ जाते हैं, वाई एक्सिस पे जितना ऊपर जाएंगे नंबर उतना ही बढ़ जाएगा। तो आप जैसे जैसे आप अपने यूनिट का, ये यूनिट्स हैं, क्लियर है, ये क्या है आपका, ये आपका यूनिट्स है। जैसे जैसे आप यूनिट का कंजम्पशन बढ़ाते चले जाएंगे वैसे वैसे टीयू आपका बढ़ता चला जाएगा, टीयू आपका बढ़ता चला जाएगा। जैसे जैसे आप यूनिट का कंजम्पशन बढ़ाते चले जाएंगे टीयू आपका बढ़ता चला जाएगा और एक टाइम पर आकर के आपका मैक्सिमम होगा। और जब वो मैक्सिमम होने के बाद फिर बढ़ाओगे तो टीयू आपका क्या होगा, टीयू आपका डिक्लाइन हो जाएगा, टीयू आपका यहां पर कम हो जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो टीयू क्या हो जाएगा आपका यहां पर, टीयू आपका डिक्लाइन हो जाएगा। तो इसलिए डायग्राम, आप कहेंगे सर ऐसा डायग्राम क्यों नहीं बनाया आपने, कैसा डायग्राम? आप कह रहे हैं सर आपने टीयू का डायग्राम ये क्यों नहीं बनाया? बच्चे इसमें फर्क है, देखिए इसमें आप क्या हो रहा है कि मैं यूनिट बढ़ा रहा हूं तो आपका कंजम्पशन भी बढ़ रहा है, यूनिट बढ़ा रहा हूं तो टोटल यूटिलिटी भी बढ़ रहा है जी, इसमें भी बढ़ रहा है, दोनों बढ़ रहा है आपका। जैसे जैसे मैं आपका मोर कंजम्पशन कर रहा हूं तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा बढ़ता जा रहा है, बिल्कुल सही। लेकिन बच्चे आपका टोटल यूटिलिटी में जो ग्रोथ है वो देखिए क्या कांस्टेंट है, पहले आठ, फिर छह, फिर चार, फिर दो। जो ग्रोथ है टोटल यूटिलिटी में पहले के कंपेरेटिवली बढ़ रहा है, बट पहले कंपेरेटिवली कम बढ़ रहा है, जो कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है। पहले देखो कितना ग्रोथ हुआ ये, फिर ग्रोथ देखिए कम हुआ, ग्रोथ तो हुआ कम हुआ, ग्रोथ देखिए कम हुआ है, इसलिए डायग्राम इसका ऐसा बनाया है। इसमें क्या था, इसमें कांस्टेंट रेट से बढ़ रहा था। जैसे अगर आप देखें तो ये आपका पहले जितना बढ़ा फिर जितना, जबकि टीयू इंक्रीज तो होता है बट पहले से आपका कम इंक्रीज होता है, तो इसलिए इसको थोड़ा इस कर्व बनाना पड़ता है। और एमयू की बात करूं मैं तो एमयू क्या है मेरे बच्चे, एमयू की बात करें तो MU left to right downward है आपका, क्लियर है? क्योंकि देखेंगे आपका एमयू का सीधा है कि ये कांस्टेंट रेट से डिक्रीज हो रहा है, आठ से छह दो डिक्रीज, छह से चार दो डिक्रीज, चार से दो दो डिक्रीज, जीरो। तो कांस्टेंट रेट से क्या होता है कि स्ट्रेट लाइन बन जाती है।
और ये क्या आपका लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड। क्यों लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनाया आपने? क्योंकि जैसे जैसे आप किसी भी यूनिट का कंजम्पशन आप करते चले जाएंगे, क्लियर है, जैसे जैसे किसी यूनिट का आप कंजम्पशन करते चले जाएंगे आगे, तो आपका मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल नेक्स्ट से कम हो जाएगा, नेक्स्ट से कम हो जाएगा। तो सेटिस्फेक्शन लेवल देखिए नेक्स्ट से क्या हो रहा है, आपका कम हो रहा है। तो एमयू क्या है, एमयू में एमयू का diagram left to right downward इसलिए बना हमारा क्योंकि जैसे जैसे आप कंजम्पशन बढ़ाते चले जा रहे हैं वैसे वैसे आपका जो है सेटिस्फेक्शन लेवल नेक्स्ट यूनिट से कम होता चला रहा है। एक टाइम ऐसा आएगा कंजम्पशन करते करते जीरो आपको मिलेगा, ये एमयू है, और उसके बाद भी कंजम्पशन करा अगर आपने तो आपका नेगेटिव मिलेगा। तो ये टीयू का डायग्राम था और ये हमारा एमयू का डायग्राम है। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? अब बच्चे यहां पर देखें आप टीयू और एमयू में आप इस चीज को जरा ध्यान से देखें जी, इस पॉइंट तक, एम पॉइंट तक आपका क्या है, एम पॉइंट तक आपका एमयू आपका गिर तो रहा है बट पॉजिटिव है। एम पॉइंट तक आपका, एम पॉइंट तक आपका एमयू फॉल हो रहा है बट पॉजिटिव है, जीरो से ग्रेटर है, तो आपका टीयू इंक्रीज हो रहा है। जब आपका एमयू जीरो हो गया तो आपका टीयू मैक्सिमम है, जब सेटिस्फेक्शन लेवल मिलना बंद हो गया तो टीयू मैक्सिमम है, और जब आपका एमयू नेगेटिव हो गया जब आपके इस पॉइंट के बाद, तो टीयू क्या हुआ आपका फॉल हो गया। तो ये इसी चीज को एक्सप्लेन कर रहा है कि जब तक एमयू पॉजिटिव है मार्जिनल यूटिलिटी तो टीयू बढ़ता रहेगा जब तक, जब एमयू जीरो हो जाएगा तो टीयू मैक्सिमम होगा, और जब एमयू नेगेटिव हो जाएगा तो टीयू क्या होगा आपका फॉल हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? तो डायग्राम के बारे में आप अच्छे से समझ गए कि इस थ्योरी के लिए ये डायग्राम आपका बनेगा और ये तीन पॉइंट इसके जो हैं वो कि क्या है, जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? क्लियर है? तो ये डायग्राम आपका क्या बना, ये डायग्राम आपका लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बना। क्यों अपवर्ड मिला? लेफ्ट टू राइट अपवर्ड, क्योंकि आपके पास में एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, यूनिट बढ़ रही है दूसरा भी बढ़ रहा है, तो आप लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनाए। जब एक चीज में सेम डायरेक्शन में चेंज आए तो आप लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनाए। जब एमयू एक इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो ये क्या हो गया आपका, ये आपका डाउनवर्ड हो गया। क्लियर है? आगे डायग्राम के बारे में मैं अगली क्लासेस में आपसे, अगली क्लासेस में मैं आपसे और अच्छे से डिस्कस यहां पर करने वाला हूं। क्लियर है बच्चे, समझ में आपको ये आ गया? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं।